स्वधा आंटी आज यो आल नो हम लोग लास्ट कई टर्न से बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर्स बढ़ रहे हैं और हमने लास्ट टर्न पर जो पोर्शन आपका खतम किया वो था MS Word आज से हम एक नए अप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर की बात करेंगे जिसका नाम है एक्सेल यह सारे वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट एक्सेस आउट लोग यह सारे माइक्रोसॉफ्ट के साथ पैकेज में आते हैं और इन्हें अलग-अलग कामों के लिए डिजाइन किया गया है तो आज से हम शुरू कर रहे हैं चैप्टर नमबर सिक्स जो बेसिक्स ऑफ सबसे इंपॉर्टिंट हिस्सा तो सब से पहले हम यह जान लेते हैं ऐखेऊ जैसा कि में आपको बताया के हम लोग बहुत सारे application software पढ़ रहे हैं तो पहले आप ये समझे कि application software क्या है ये मैंने आपको last time पे भी बताया है कि application software क्या है जब हम chapter number one आपको पढ़ा रहे थे तो आपको बताया था कि application software software का एक type है जो किसी specific तरीके के काम को करता है ठीक है तो ये जो आपका excel है जिसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं ये आपका क्या करता है ये आपके data को tabular form में arrange करता है और इसके ओपर different तरीके के calculations करने की आपको permission देता है तो आप जब excel खोलेंगे तो excel में जो आपको first page अपना दिखाई देगा उस page को हम क्या बोलते हैं उस page को हम बोलते हैं spreadsheet first and other pages are known as spreadsheet spreadsheet क्यों बोलते हैं अब आप ये समझ लीजे कि अगर आप इसका basic structure देखें spreadsheet का तो इसमें आपको rows मिलेंगी जो horizontal होंगी और आपको बहुत सारे columns मिलेंगे जो vertical होंगे columns के नाम आप A B C D and so on करके लिखेंगे rows के number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and so on आपको मिलेंगे ठीके तो अब हम यहां पे जो पढ़ने जा रहे हैं वो क्या पढ़ने जा रहे हैं हम पढ़ने जा रहे हैं इस spreadsheet के जो features हैं वो क्या-क्या हैं तो अगर हम इस spreadsheet के features की बात करें तो इसका जो पहला feature आपकी book में दिया हुआ है वो दिया हुआ है auto sum अब auto से मतलब है automatic और sum का मतलब summation से sum का मतलब होता है जोड़ना जब आपकी नहीं दो numbers को आपस में add करते हैं दो, दो से ज़्यादा या कितने भी numbers को add करते हैं तो वो sum कहलाता है और auto का मतलब क्या हुआ automatically यानि आपको वो numbers बार बार टाइप ना करने पड़ें आप बस select करें और आपके उन नमबरों का जोड़ करके आपके पास आ जाए second is list auto fill list auto fill क्या करता है कि आपकी मान लीजे आपने इस cell को अपने red color का कर दिया और इसके font को आपने 14 points का कर दिया और yellow कर दिया इसके नीचे वाले cell को भी ऐसे ही कर दिया इसको भी ऐसे ही कर दिया तो इसकी जो भी properties होंगी इसकी जो भी formatting होगी वो आपकी नीचे वाले cells में अपने आप आ जाएगी तो ये क्या करता है list auto fill extend cell formatting उपर वाली cell की जो formatting होगी उसको नीचे की cell में भी transfer कर देता है फिर आता है auto fill अब auto fill क्या करता है कोई भी repetitive text होगा या कोई भी chronological text होगा तो वो उसको क्या करेगा आपकी next cell में डाल देगा जैसे आपने यहाँ 1 लिखा यहाँ 2 लिखा यहाँ 3 लिखा यहाँ 4 लिखा अगर आप इसको select करके नीचे drag कर दे तो यहाँ 5,6,7 अपने आप आ जाएगा यह आपका क्या है auto fill यहाँ आपने यहाँ 1,1,1,1 लिख रखा है इसको select किया और drag कर दिया तो यहाँ भी 1,1,1 आ जाएगा यह हो गया auto fill इसके बाद next जो feature आपको दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है auto shapes यह feature आप लोगों ने MS Word में भी पढ़ा है auto shape का मतलब यह हुआ कि आपने कोई भी shape बनाने की ज़रुरत नहीं है आप rectangle, circle, star, smiley कुछ भी वहाँ पहले से default setting में पड़े हुए है आप वहाँ से इसको drag करके अपनी file में ला सकते हैं और उसको वहाँ पे insert कर सकते हैं और उसकी properties में according changes कर सकते हैं next is wizard what is this wizard? it is help wizard जब भी आप कोई काम करते हैं आप नए software पे आते हैं आपको कुछ भी नहीं आता है उसके बारे में तो आप इस wizard में जा करके उसके index में लिख सकते हैं या देख सकते हैं कि हमें इस topic के बारे में पढ़ना है और इस topic के बारे में आपको सारी जानकारियां प्रदान करते दरा है इसके बाद आता है drag and drop drag and drop का मतलब यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है आपने यहाँ पे mouse बटन को दबाया और इसको drag किया यहाँ से यहाँ तक तो जो text यहाँ लिखा होगा वो वहाँ से उट करके कहाँ आ जाएगा इस cell में आ जाएगा यह feature क्या कहलाएगा drag and drop इसके बाद आपका feature आता है chart अब chart क्या है जैसे आप सभी ने देखा होगा अगर एक class में माली जाप की class में 10 बच्चे है 10 बच्चों की height अलग-अलग है अब हम चाहते हैं कि इस दसो बच्चों की height को हम chart से दिखा दे तो हम क्या करते हैं हम इसको x-axis पे plot करते हैं यहां हमने बच्चों के नाम लिखे और यहां हमने height लिखे अब मालो राम की height इतनी है शाम की height इतनी है मोहन की इत्ती है गरिमा की इत्ती है और सुर्भी जो हैं वो बहुती लंबी हैं इतनी height हो गई, तो आपने क्या किया, height को कैसे दिखाया, data representation के थू दिखाया, और आपने क्या किया, उसको artistically present किया, तो जो भी आपका चार्ट है वो क्या है, graphical representation of data है, जिसको आप graph में plot करते हैं, इसके बाद next property आई, pivot table, pivot table क्या है, पिविट टेबल एक ऐसी टेबल है जो किसी भी डेटा को बहुत आसानी से flip और sum करती है तो अगर हम इसको define करें तो it is a table which flips and sums data very easily तो यह आपका होगा pivot table ठीक है pivot table के बाद आया shortcut menu आपको जब भी किसी चीज़ पर काम करना होगा आप mouse का right button दबाएंगे right button आपको उसका shortcut दिखाई दे जाएगा तो यह आपके spreadsheet के features थे ठीक है बच्चो तो आज आपकी features सारे revise करेंगे देखेंगे और next time पर हम पढ़ेंगे features of Excel 2007 okay till then bye bye thank you we will meet again